Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो मैंने आप लोगों को एकदम डिटेल में समझाया है कि कैसे धागे को चलाना है, कैसे हेयर को फंसाना है, एकदम स्लो मोशन में करके दिखाया है और बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो। बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे आज आपको आपके इस वीडियो देखने के बाद। सबसे पहले हमने एक्सेस हेयर को कट कर दिया है, पाउडर लगा दिया ताकि मॉइस्चर फ्री हो जाए स्किन और ईजिली धागा जो है बालों को फंसा सके, धागा स्किन पे फिसले ना। अब देखिए हमने क्या किया है, हमें जैसा कि Eyebrow मोटा से मोटा रखना है तो पहले क्या करना है आपको, जो मतलब Eyebrow का जो शेप है, शेप के जो लास्ट वाला हेयर है वहीं से स्टार्ट करना है निकालना, ठीक है। समझ जाइए, जो शेप का लास्ट वाला हेयर है ऊपर से, बस आपको वहीं से हेयर को निकालना है, ठीक है, ना उसके बिल्कुल नीचे से ना उसके बहुत ज़्यादा ऊपर से, नहीं तो आपकी शेप नहीं बनेगी। उसके बाद जब हमारा हो जाता है तो नीचे देखिए कैसे करना है, यानी कि देखिए ये हमारा फोल्ड हुआ वाला धागा है ना, जितना हमने धागे को फोल्ड किया है आपस में मुड़ा हुआ धागा, जहाँ लास्ट है धागे का पोजीशन, आपको वहाँ से स्किन पे रखना है, ठीक है। देखिए हमने देखिए यहाँ से रखा धागे को, उसके बाद धागे को पीछे की तरफ खींच के लेके जाना है। कब तक, जब तक कि जो धागे का कैंची है उस कैंची में जो हेयर निकालना है वो कैंची में हेयर जब तक ना आ जाए तब तक पीछे ले जाना है। उसके बाद जब वो धागे में बाल आ जाता है तब आपको हल्का सा आगे की तरफ जो है रिवर्स लेना है धागे को, यानी कि आगे की तरफ लेके आना है, हेयर को लॉक करना है। देखिए ऐसे आप ध्यान देंगे कि मैं हल्का सा ना लॉक कर रही हूँ हेयर को, बिना लॉक किए आप हेयर को एक लाइन में निकाल ही नहीं सकते हैं, यानी कि पीछे की तरफ खींच के लेके जाना है, एकदम हल्का सा आगे की तरफ लेके आना है धागे को, और उससे जब लॉक हो जाता है तब जाके आपको मुंह का धागा खींचना है। मुंह का धागा खींचने के टाइम पे हेयर जो, जो धागा है हाथों का उसे हमें प्रेस करना है। अब देखिए ये क्लाइंट जो है इनका जो थोड़ा सा ना स्किन कट गया है, अब वो उसके लिए भी आप लोग कमेंट करेंगे कि आपने स्किन को काट दिया। अब देखिए इसमें हमारी गलती नहीं होती है, जो क्लाइंट स्किन वाइटनिंग का क्रीम लगाता है, देखिए ये आपके भी साथ में हो सकती है गलती, जो क्लाइंट स्किन वाइटनिंग का क्रीम लगाता है उसका Eyebrow करते टाइम कहीं ना कहीं कट ज़रूर लगता है। आप चाहे कितना भी हल्का धागा चला लो, अगर आप धागा बराबर नहीं चला पाओगे तो हेयर ही निकल निकल नहीं पाएंगे। तो आप कितना भी संभाल संभाल के करेंगे कहीं ना कहीं कट लग ही सकता है।
क्योंकि स्किन वाइटनिंग जो यूज़ करते हैं ना, स्किन वाइटनिंग हमारे स्किन को पतली कर देती है बिल्कुल भी। एक टाइम ऐसा आता है कि आप थोड़ा सा भी अगर आपने अपने नेल से भी खुजली कर दिया ना स्किन में तो भी कट लग जाएगा, और धूप में जाएंगे तो बिल्कुल रेड हो जाएगी स्किन। तो आप लोग ऐसी गलती ना करें कि स्किन वाइटनिंग जो भी लगाता है उसे सजेस्ट करें कि बिल्कुल भी ना लगाएं, क्योंकि इसके बाद स्किन और ब्लैक पड़ जाती है जब आप छोड़ देते हैं तो। तो अब देखिए एक जगह तो हमारा कट चुका है, लेकिन अभी इसके बाद से हमने बहुत लाइटली जो है धागे को स्किन में हम प्रेस नहीं कर रहे, लाइटली लाइटली चला रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा शेप बनने में ना दिक्कत आती है, लाइट जब आप प्रेस नहीं कर पाते बराबर तो शेप देने में दिक्कत आती है। और एक जगह बहुत बार धागा चलाना भी पड़ता है, और एक जगह जब आप बहुत बार धागा चला देंगे तो भी कट लग सकता है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि ये प्रॉब्लम आती ही है, आपको उस चीज़ को क्लाइंट को क्लियर कर देना है, आपकी स्किन बहुत पतली है। अब देखिए यहाँ पे भी जैसा मैंने आप लोगों को समझाया है, पीछे लेके गई, थोड़ा सा आगे की तरफ खींची, उसके बाद धागे को जब हम धागा मुंह का खींचते ना तो आप ध्यान से देखिए, मैं मुंह का धागा खींचती हूँ जब, तो हमारा हाथ का जो धागा है वो नीचे की साइड आ रहा है, उंगलियों की साइड। देखिए अभी एक बार आप ध्यान दीजिए, नीचे की साइड आ रहा है। मुंह का धागा खींचते टाइम आप धागे की डायरेक्शन को नीचे की साइड जब खींचेंगे तो इससे क्या होगा, आपका जो Eyebrow का बाल है ऊपर का वो फंस के गलती से नहीं निकलेगा, ठीक है। अगर आप डायरेक्शन नहीं चेंज करेंगे, नॉर्मली धागा खींचेंगे मुंह का और उधर ही रहेगा वो धागा, तो क्या होगा, बाल ऊपर का निकल सकता है। तो आपको इस बात का ध्यान देना है, जब आप नीचे की साइड के हेयर निकालते हैं तो हाथों का जो डायरेक्शन होगा वो नीचे की साइड खींचना है ऐसे, और मुंह का धागा ऊपर की साइड। और जब आप Eyebrow के ऊपर शेप देते हैं तो आपको मुंह का धागा तो ऊपर खींचना ही है, साथ ही साथ जो हाथ का धागा है वो ऊपर की साइड यानी कि माथे की साइड अपना सर के साइड में लेके जाना है, क्लाइंट के सर के साइड में धागे को खींचते हुए ले जाना है। इससे आपकी जो Eyebrow का बा-, बाल है नीचे का वो फंस के गलती से भी नहीं उड़ेगा, ठीक है। इसीलिए देखिए आप लोग जो वीडियो में देखते हैं हम जब धागा चलाते हैं तो आप लोग सोचते होंगे कि यार हम धागा तो मतलब ये चला रहे हैं इतना फटाफट, लेकिन इनका जो हेयर है बस अपने शेप में ही क्यों निकलते हैं, आगे पीछे के हेयर नहीं निकलते हैं और Eyebrow उड़ता नहीं है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम धागे को अपने हिसाब से ऊपर नीचे के साइड में खींचते हुए ले जाते हैं। नीचे का ल-, अगर करेंगे Eyebrow तो नीचे की साइड, ऊपर करेंगे तो ऊपर की साइड, बस यही टेक्निक है। इससे आपके हेयर जो है वो नहीं, आ, उड़ेंगे Eyebrow के। अगर आपने ये वीडियो को नहीं समझा है तो एटलीस्ट एक बात ज़रूर क्लियर हो गई होगी कि जब आप थ्रेड चलाते हैं तो डायरेक्शन कैसे रखना है, ऊपर का जब करते हैं तो फोरहेड की साइड, नीचे का करते हैं तो आई लैशेस के साइड में, ठीक है। इससे आपके Eyebrow गलती से भी नहीं उड़ेंगे। अब देखिए बीच के हेयर को निकालना है, जिस साइड हेयर ग्रोथ गई होती है उस, उसके अपोजिट डायरेक्शन में जो धागे का कैंची का मुंह होता है कॉर्नर वाला, वही रखना है और फंसा के निकालना है।
तो लगभग हमारा Eyebrow डन हो चुका है। अब देखा, अब देखते हैं फाइनल लुक कैसा बना है हमारा। तो आप लोगों को वीडियो समझ में आई कि नहीं आई, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर।